नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube channel पे। दोस्तों, CTET का प्रिपरेशन कैसे करें, इससे रिलेटेड कई वीडियो हमने इस चैनल पे अपलोड किया है और आप लोगों का काफी अच्छा रिस्पॉन्स रहा है। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि CTET के लिए Notes कहां से लें या फिर आप खुद से बनाएं, इन्हीं सब चीजों के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, आज का टॉपिक है कि CTET के लिए आप Notes कहां से लें। इस चीज को समझने के लिए इस चीज को समझना जरूरी है कि Notes होता क्या है, क्या यूज है Notes का। तो देखिए, Notes जब हम कोई भी चीज पढ़ते हैं ना, उसका एक निचोड़ होता है। Notes जैसे मान लीजिए कि आप अगर 20 पेज का कोई चैप्टर पढ़े हैं तो एक से दो पेज में होता है उस 20 पेज के चैप्टर का निचोड़। यानी कि जब आप दोबारा से उस चैप्टर के बारे में चीजें भूलने लगते हैं तो वो दो पेज पढ़ के, वो दो पेज रिवाइज करके वो पूरा चैप्टर का फिर से आप याद कर लेते हैं या फिर से उस चैप्टर के रिवाइज कर लेते हैं। इस चीज के लिए हम लोग Notes बनाते हैं और Notes का यूज करते हैं। तो इस चीज को तो समझ गए कि Notes का यूज क्या है हमारे लिए। अब हमको ये चीज समझना जरूरी है कि क्या Notes हमें खुद बनाना चाहिए या किसी और का Notes हमें लेना चाहिए। इस चीज को पहले समझ लेते हैं। देखिए, इस चीज को समझने के लिए आप एक एग्जाम्पल आपको हम देते हैं, इस चीज को समझने की कोशिश कीजिएगा। मान लीजिए कि कोई एक स्टूडेंट है जिसको टीचर ने कुछ होमवर्क दिया है, कोई प्रश्न है, कोई क्वेश्चन है, सॉल्व करने के लिए दिया है। अब आप क्या करते हैं, उस बच्चे को उस क्वेश्चन का सॉल्यूशन लिख के दे देते हैं और उसके बाद आप कहते हैं कि लो इसे एज it is अपने नोटबुक में नोट कर लो और अपने टीचर को दिखा देना, तुम्हारा होमवर्क कंप्लीट हो गया। क्या इस प्रोसेस में उस बच्चे ने कुछ सीखा? बिल्कुल भी नहीं। उसको कोई बेनिफिट होगा? नहीं होगा। हाँ, एक बेनिफिट होगा कि वो टीचर से मार खाने से बच जाएगा, है ना, टीचर के पनिशमेंट से वो बच सकता है, इसके अलावा कोई बेनिफिट उसको नहीं होगा। तो इस चीज को समझने की जरूरत है। आपको उसको Notes, आपको उसको आंसर के जगह पे एसके फोल्डिंग देना जरूरी था। उसको हेल्प करने के लिए आपको बस एसके फोल्डिंग देना था, उसको आप थोड़ा सा चीजें हिंट कर सकते थे। उसके जगह पे आपने क्या कर दिया, आप उसको आंसर दे दिया। सेम चीज यही हो जाता है, अगर आपको कोई Notes देता है तो आपका उसमें कोई ज्यादा बेनिफिट नहीं होता। हम नहीं मानते इस चीज को कि आपको बेनिफिट होगा। अगर आप हम आप हमको कहें और हम आपको Notes प्रोवाइड करा दे तो हम करवा सकते हैं। जब हमने CTET का प्रिपरेशन किया, जब हम पढ़ाते हैं तो हमारे पास Notes होते हैं जो हम लोग यूज करते हैं पढ़ाने के टाइम, वो आपको हम दे सकते हैं, लेकिन उसका यूज नहीं होगा दोस्तों, उसका बेनिफिट आपके लिए नहीं है। हाँ, हम चाहते हैं कि हम आपको हेल्प करें इस प्रोसेस को करने में, आप खुद से Notes को बनाएं जिससे आपको तैयारी के दौरान हेल्प होगा और उस Notes से आप अपना प्रिपरेशन अच्छा कर पाएंगे। देखिए, अगर आप नोट खुद से बनाइएगा तो क्या बेनिफिट होगा, इस चीज को भी समझिए।
एक इस चीज को देखने के लिए कि क्या हमको नोट्स खुद का पढ़ना चाहिए या किसी और को प-, किसी और का नोट्स पढ़ना चाहिए, आप एक और काम कर सकते हैं। वो क्या है कि कोई एक टॉपिक है जिसका आप नोट किसी और का ले लीजिए उस टॉपिक का, और फिर आप उसी टॉपिक को खुद से नोट्स बनाइए। फिर आप देखिएगा कि जो नो-, उस टॉपिक का नोट किसी और से आप लिए हैं ना, उसको अगर आपको हम पढ़ने के लिए दे कि लो भाई इस, ये, ये नोट्स है, इसे रिवाइज कर लो अपना टॉपिक, और फिर आप अपना खुद वाला पेज जो नोट बनाए हैं उसको दे आपको पढ़ने के लिए, तो आप दोनों में से आपको जो खुद का नोट्स बना हुआ है ना उसको प्रीफर करोगे, उसे पढ़ना चाहोगे। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हमने जो नोट्स बनाया है ना उसमें अपना मेहनत है मेरा, उस प्रोसेस को हमने जिया है, उस प्रोसेस को करने में अपना योगदान दिया है, तो वो हमारे लिए यूज टू है। उसका हर एक चीज, हर एक लाइन लिखते वक्त जो हमारे माइंड में कंसेप्ट चला है ना, वो एक बार घूम जाता है, वो चीजें हमको समझ में आने लगती है। इसलिए हम लोग खुद का नोट्स जो बनाया होता है उससे रिवाइज करना आसान होता है इसके तुलना में कि कोई और नोट्स बना के आपको दिया हुआ हो। तो दोस्तों आपको नोट्स खुद से बनाना है। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में कि आपको नोट्स कैसे बनाना है, CTET के लिए क्या-क्या चीजें नोट्स बनाने में आपको ध्यान में रखना चाहिए। लेकिन इस वीडियो में मेरा मकसद ये था समझाना कि नोट्स आपको खुद से बनाना है, किसी और के नोट्स लेने की जगह खुद से बनाना है। नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे कि नोट्स कैसे बनाना है इस पे हम, और कहां से आपको मटेरियल लेना है नोट्स के लिए। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning, keep smiling, bye bye.